हालो फ्रेंज, मैं अशिष, EK24 यूटीब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ फ्रेंज, आज करें इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे HP पटवारी के examinations का questions paper और इस वीडियो में हम cover करेंगे mathematics sections को ये पूरा का पूरा questions paper जो है हमने solve किया है तो friends ये जो answer हम आप सबके साथ share कर रहे हैं वो 100 cents सही रहेंगे फिर भी ये आपको लगता है कि इसका answer कुछ और हो सकता है तो please वीडियो में जूरर comment करें चलिए देखते हैं mathematics section में किस तरह के questions पूछे गए थे सबसे पहला questions था 51 number 2 की power 0 into 3 की power 0 into 4 की power 0 तो friends इसका right answer हेगा A option 1 next question है 52 5 plus 1 upon 100 plus 5 upon 1000 plus 51 upon 10,000 का मान क्या है तो friends इसका right answer हेगा C option 5.0201 is the right answer friends ये आपको ये वीडियो ये content अच्छा लगे तो please ये से like share और comment करना मत भूलिएगा चलिए देखते हैं next question ये दो करमागत सम संख्याओं का योग 66 है तो छोटी सम संख्या है तो friends इसका right answer हेगा B option 32 is the right answer next question है friends एक देखती के बेतन में 10 प्रतिसत भृति होती है ये उसका नया बेतन 1,54,000 है तो उसका मूल बेतन क्या होगा तो friends इसका right answer हेगा C option 1,40,000 is the right answer next question है friends वह सबसे छोटी संख्या ग्याद कीजिए जो 4,9 और 10 प्रतिक से विवाजित हो जाए तो friends इसका right answer हेगा D option 360 is the right answer next question है उस गुले का आइतन बताईए जिसकी त्रिजिया 2D upon 3 है अक्चल में क्या होगी तो इसका right answer हेगा A option 32 upon 81 pi dr cube next question है 2 into 3 upon 2 को प्रतिक सत में लिखे तो इसका right answer हेगा B option 350 percent यानि की B option इसका right answer हेगा next question है अर्जुन की आयू, स्रिया की आयू की दुगनी है 5 बर्स परले उसकी आयू, स्रिया की आयू की त्यूनिंग ही दोनों की आयू ग्याद कीजिये तो friends इसका right answer हेगा B option 5 verse and 10 verse next question है 59 number 0.7 मा फिचाओंगा friends, minus 7 divided by 21 upon 13 इसका right answer हेगा B option minus 13 upon 3 next question है यदि 567, 567, 567 को 567 से भाग दिया जाए तो उसका भाग पल क्या होगा friends, बहुत से students जो है वो comment कर रहे थे कि इसका right answer हेगा 111 but इसका right answer है वो C option से रहेगा 1001001 यानि कि C option इसका right answer हेगा next question है एक रेल गाड़ी 750 km की दोरी से 25 घंटे में तय करती है तो एक घंटे में रेल गाड़ी की औसत तय दोरी कितनी होगी तो friends, इसका right answer हेगा C option 150 km यानि कि इसका C option सही रहेगा next question है 1, 127 upon 216 ता घंटमोल क्या है तो friends, इसका right answer हेगा C option 1, 1 upon 6 C option इसका right answer हेगा next question है 63 number रुपए 1000 पर 10% बार्जसक दर से 2 साल का चकरविदी व्याज है तो इसका right answer क्या रहेगा तो इसका right answer हेगा B option 210 rupees next question है friends इसका answer कुछ नहीं आपा रहा है तो हमारे end से जो है इसका answer जो है ये question जो है वो wrong है फिर विए दिया आपको लगता है कि इसका answer कुछ और हो सकता है तो वीडियो में जुरूर कमेंट करें next question है 0.42 plus 0.042 plus 0.0042 minus 0.0042 का यो क्या है तो इसका right answer रहेगा B option 0.46578 next question है एक गाउं की अबादी 5000 है और दो प्रतिसत की दर से हर बर्स बढ़ती है तो दो बर्स बाद कितनी अबादी होगी तो friends इसका right answer रहेगा C option 5202 next question है यदि बित की प्रिधी 132 cm हो तो उस बित का सेत्रफल क्या होगा तो friends इसका right answer रहेगा A option 1386 बर सेंटिमेटर next question है 4, 6, 12, 15 का लगतम समाबर तक क्या होगा तो इसका right answer रहेगा B option 60 is the right answer next question है यदि एक 240 मिटर लंबी रिल गाड़ी एक खंबे को 16 सेकीन में पार कर लेती है तो उस रिल गाड़ी की चाल क्या होगी तो इसका right answer रहेगा B option 50 km पर घंटा next question है यदि 56 माइनस 45 प्लस अंडूट x is equal to 17 तो x is equal to what friends इसका right answer रहेगा A option 36 next question है सेंखला 2, 5, 11, 20, 32, 47 dash dash 86 में लुफ्ट संख्या ज्याद कीजिए तो इसका right answer रहेगा B option 65 किसी लंब बित्य बिलन के अधार की परिदी 44 cm है और उसकी उंचाई 15 cm है तो बिलन का आयतन cm q में है तो इसका answer बताईए is equal to pi is equal to 22.7 लीजिए तो इसका right answer रहेगा D option 200 2310 is the right answer next question है minus 1 की power 1000 का मान है तो इसका right answer हैगा B option 1 is the right answer next question है मोहन एक कार को रुपए 8000 में खरीता है और एक बरस बाद 65 हनी पर बेश देता है तो कार का बिक्रे मुले क्या होगा तो friends इसका right answer हैगा B option 6000 next question है 3 upon 4 to power 7 into 4 upon 3 की power 7 तो इसका answer क्या रहेगा तो friends इस questions में भी थोड़ा सा doubt है हमारे end से इसका answer options ए रहना चाहिए बट यदि आपके end से इसका answer कुछ और है तो please वीडियो में जुरूर comment करें friends मैं आसा करता हूँ कि आपको ये जानकरी अच्छी लगी होगी और यदि आप कोई जानकरी अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को like, share और comment करना मत भूलिएगा हमने पूरे के पूरे questions पेपर जो है वो solve out किये हैं solve out करने के बाद ही answer हमने आप तक पहुचा है यदि आपको फिर भी कोई डाउट है तो प्लीज अपनी comment के साथ answer भी जुरू share करें और friends यदि अभी तक आपने हमारे चैनल EK24 को subscribe नहीं किया है तो प्लीज आप सबसे एक humble request है प्लीज चैनल को जुरू subscribe करें ताक कि जैसे ही हम किसी भी exam के answer की upload करें तो उसकी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचें मिलते हैं next knowledge next वीडियो के साथ तब तक के लिए goodbye जैहिन जैभार